नमस्ते दोस्तों मेरे चनल पर आप सभी का हर्दिक स्पागत है दिवाली के त्योहर पर हम सबके गर में अलग-अलग प्रकार की नमकीन बनती है तो आज मैं आपके साथ एक बहुती यूनिक रेसिपी लेकर आया हूँ जिसका नाम है चौराफरी फ्लेवर सेव गुजरात मे दिवाली के त्योहर में चौराफरी सबके गर में बनती है लेकिन ये सेव आपने कभी खाई नहीं होगी तो वीडियो को स्कीप किये बिना एंट तक अवर्शे देखिए रेसिपी की शुरुवात करते है चौराफरी फ्लेवर सेव बनाने के लिए सबसे पहले हम उसका आटा चक्की में पीस कर जो आटा तयार करते हो वो भी आप ले सकते हैं किसी भी रेसिपी को बनाते वक्त अगर आप बेसन का उप्यों करो तो उसे चानना बहुत ही ज़रूरी है वन्ना उसके अंदर इस तरह के गांठे पड़ जाते हैं अगर आपके पास मेजरिंग कप ना हो तो आप 1500 ग्राम बेसन ले सकते हैं बेसन को चानने के बाद अब हम उसमें आदा कप उरत की डाल का महिम आटा चान कर एड़ करेंगे ये आटा आपको किसी भी किराना स्टोर पर आसानी से मिल जाता है और आप गर पर भी बिना चिलके वाली उरत की डाल को चक्की में पीसकर तयार कर सकते हैं वज़न में देखने जाए तो 60-70 ग्राम हमने उरत की डाल का आटा लिया है अब हम उसमें बाकी की सामगरी एड़ करेंगे सेव को क्रिस्पी बनाने के लिए उसमें 1.4 teaspoon baking powder और 1.4 teaspoon baking soda जो खाने का मीठा सोडा होता है वो एड़ करना है अगर आपके पास baking powder अविलिबल ना हो तो आप half teaspoon baking soda भी add कर सकते हैं लेकिन दोनों आप आधी-ाधी quantity में add करोगे तो सेव जादा अच्छी बनेगी उसमें स्वादा नुसार या half teaspoon जितना नमक add करेंगे नमक का उपयोग जादा ना करें क्योंकि सेव को तलने के बाद उसके उपर हम masala sprinkle करेंगे और मोयन के लिए हम 3 चम्मच यानि की 3 teaspoon refined oil add करेंगे oil हमें room temperature पर हो वैसा ही लेना है अगर आप steel की चम्मच का उपयोग कर रहे हो तो आप 2 चम्मच भी oil add कर सकते हैं अब सभी सामगरी को हाथ की मदद से अच्छे से mix करेंगे जैसे 4 फली का आटा कुनते वक्त हम उसमें हल्दी लाल मिल्च पावडर जीरा अजवाइन हींग जैसे मसाले का उपयोग नहीं करते उसी तरह से हमें ये सेव का आटा कुनना है कई लोगों को चौरा फली बनाने की लेंदी प्रोसेस करने की आलस आती है या किसी भी कारण वर्ष वो नहीं बना पाते तो ये सेव आप सिर्फ 10 से 15 मीट में तयार कर सकते है और ये सेव चौरा फली जैसी ही स्वादिश बनती है इस सरसे हमने सोडा, नमक और तेल को आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है ट्रेडिशनल तरीके से चौरा फली बनाते वक्त उसमें चौला का आटा भी एड़ किया जाता है अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप उसमें 2 टेबल स्पून जितना एड़ कर सकते है आटे में मोयन देने के बाद अब हम उसमें आवशक्ता के अनुसार थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करते जाएंगे और मीडियम सॉफ्ट आटा कुन कर तयार करेंगे एक साथ ज़्यादा मात्रा में पानी का उप्योग ना करें क्योंकि हमने अभी बेशन के साथ उरत की दाल के आटे का उप्योग किया है और अगर आप ज़्यादा पानी एड़ करोगे तो वो चिकना हो जाएगा और आपके हाथ के उपर चिपकेगा किसी भी प्रकार की सेव को बनाते वक्त आटा सेव मेकर में से हम सेव को निकाल सके वैसा सॉफ्ट होना चाहिए इतनी कॉंटिटी में आटा गुनने में करीबन आदा कब पानी का उप्योग होगा और पानी हमें गरम या ज़्यादा ठंडा नहीं लेना है डूम टेंपरेचर पर हो वैसा ही लेना है दीवाली के त्योहर में अगर आप ये सेव गर पर बनाओगे तो मैं गैरंटी के साथ कहता हूँ कि आपके गर में सभी को ये बहुत ही पसंद आएगी चौरा फली बनाने के लिए हम सक्त आटा गुनते है लेकिन ये सेव का आटा हमें इस तरह का मीडियम सॉफ्ट रखना है आटा गुनने के लिए हमने एक कप पानी लिया था उसमें से आदा कप पानी बचा है अब आटे को बिल्कुल भी रेशना दे उसके उपर हाफ टीस्पून तेल एड़ करके आटे को अच्छे से मसल कर चिकना कर लेंगे आटा परफेक्ट गुन्दा है वो बर्तन में या हाथ के उपर बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा सेव मेकर के साथ अलग-अलग प्रकार की जाली मिलती है उसमें जो सबसे बड़े छेद वाली जाली है उसका उप्योग करके हम सेव बनाएंगे अगर आपको महीम या मीडियम सेव बनानी हो तो वो भी बना सकते है जाली को सेव मेकर के साथ फिक्स करके जो आटा तियार किया था उसे उसमें भर कर उपर से टकल लगा कर इस सरसे फिक्स करेंगे सेव को तलने के लिए कड़ाई में तेल गरम करने के लिए रखा है तेल गरम हो तब तक हम सेव के उपर स्प्रिंकल करने के लिए मसाला तयार करेंगे उसके लिए एक बोल में एक चम्मच काला नमक और दो चम्मच लाल मिल्च पाउडर लेकर उसे अच्छे से मिक्स करे आटा गुंते वक्त हमने उसमें बिल्कुल भी लाल मिल्च या काली मिल्च का उप्योग नहीं किया था इसलिए मसाला में लाल मिल्च थोड़ी जादा ही ले अभी मैंने रेगिलर लाल मिल्च ली है आपको कम तिखा पसंद हो तो आप काश्मिरी लाल मिल्च पाउडर भी ले सकते है तेल मीडियम गरम हो गया है अब सेव मेकर की मदद से सीधी कड़ाई में गरम तेल में हम समा सके उतनी सेव निकालेंगे मार्केट में जो पैकिंग में गुच्डा सेव मिलती है उसी तरीके से हमें गोल जलेबी की तरह एक बड़ा सा सरकल तैयार करना है अगर आपको इस तरह से सेव मेकर गुमाने में तकलिफ होती हो तो आप दूसरी मेथर से भी कर सकते है वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा सेव को तलते वक्त तेल मीडियम गरम होना चाहिए और गैस की फ्लेम स्लो टू मीडियम रखे दोनों साइड से सेव अच्छी सी गोल्डन प्राउन और क्रिस्पी हो जाए और अंदर से भी बिल्कुल भी कच्छी ना रहे उस तरीके से हमें उसे फ्राई करना है इसलिए थोड़ी थोड़ी देर पाद उससे जारा की मदद से पलटते जाए और फ्राई करते जाए सिफ बेशन की सेव अगर आप बनाओगे तो उसे तलने में कम समय लगता है लेकिन हमने आटा गुंते वक्त उसमें उरत की दाल के आटे का भी उप्योग किया है जिसके कारण इसे तलने में बेशन की सेव से थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा एक बार सेव को तलने में करीबन 4 मीर जितना समय लगता है सेव को तलने में बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करे वरना वो अंदर से कच्ची रहेगी और थोड़ी देर के बाद वो बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं रहेगी सेव को तलते वक्त उसे ज़्यादा डार्क ना होने दे इस तरह की थोड़ी लाइट गोल्डन ब्राउन रंकी हो जाए फिल जारा की मदद से उसे बार निकाल कर एक प्लेट में रखे और इसी तरह से हम बाकी के आटे में से भी सेव को डीफ्राइ कर लेंगे अगर आप कुकिंग में बिगिनर्स है तो इस सरह से सेव मेकर में से सेव निकले फिर हाथ की मदद से तोड़ कर उसे कड़ाई में यानि की गरम तेल में डीफ्राइ करे ये मेथड हमने जो पहले मेथड देखी उससे ज़्यादा इजी है दीवाली के त्योहर में हम बार से नाश से लाए तो वो महेंगे आते है और उतने हाईजनिक भी नहीं होते अगर आप घर पर बनाओगे तो वो स्वच और अच्छे बनेंगे इस सरसे सेव को अच्छी सी लाइट गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो तब तक फ्राइ करेंगे अगर आप मुंगफली के तेल में सेव बनाओगे तो उसे 10-15 दिन तक और कॉटन सी डॉयल में अगर आप उसे फ्राइ करोगे तो आप 20-25 दिन तक उसे एरटाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं इस सरसे सेव को तलने के बाद उसके उपर हम तयार किया हुआ मसाला स्प्रिंकल करेंगे सेव जब गरम हो तभी उसके उपर मसाला स्प्रिंकल करने से सारा मसाला सेव के उपर अच्छे से कोट हो जाता है जैसे हम चौरा फली के उपर मसाला स्प्रिंकल करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से ये सेव के उपर किया है जिसके कारण ये सेव का टेस्ट भी चौरा फली जैसा ही आएगा सेव रूब टेंपरेचर पर अच्छे से ठंडी हो जाए फिर उसे एर टाइड कंटेनर में स्टोर कर सकते है तो दोस्तों आप भी ये सेव की रेसिपी गर पर जरूर ट्राइ करें और वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले मेरा आप सबसे एक निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसी सरल एवं सात्विक रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजु में दिये गए बेल आइकोन को दबा कर अल बटन पर क्लिक करें जिससे आने वाले सभी वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी तो फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ थैंक्स पॉर वाचिंग दिस वीडियो